साल 2024 ने 10 तक दे दी है पिछले साल की तरह ये साल भी भारत के लिए कई मायनों में खास होने वाला है 2014 से लेकर 2023 तक भारत की सांस्कृतिक धरोरों को सवारने का काम हुआ है लेकिन 2024 में 10 ऐसे प्रोजेक्ट पूरे होने वाले हैं जिनसे भारत में सनाफन की नए युग की शुरुआत होई सदियों के संघर्ष के बाद 22 जनवरी 2024 को राम लिला टेंट से निकल कर रहते हासिक और भवे मंदिर में विराज मान होँगे ये मोधी मंदिर की प्रांट प्रतिष्ठा करेंगी आयोध्या आने वाले रामभक्तों को कोई दिक्कत ना आए इसके लिए हाइवे से लेकर इल्वेस्ट्रेक्शन एयरपोर्ट तक श्रधालूं के लिए सारी वर्ल्ट क्लास सुवेधाएं उपलब धूंगी बाबा अमरनाथ की गुफा तक रोन बाबा अमरनाथ जाने वाले शुद्हालूं की यात्रा में मौसम बाधा ना बन पा इसके लिए सरकार अमरनाथ गुफा तक 110 किलोमीट्र लंबी सडक बनवा रही है जिसमी करीब 11 किलोमीट्र लंबी सुरंग भी शामिल है अभी श्री नगर से अमरनाथ यात्रा को करने में तीन दिन का समय लगता है लेकिन इस सड़क के बनने के बाद यात्रा मात्र आट से नौ घंटे में पूरी हो जाएगी काशी में विश्वनात कॉरोडोर और जैन में महाकाल कॉरोडोर की तर्श पर मत्रुआ में भवे बांके बिहारी कॉरोडोर भी बनने जा रहा है इलाहबाद कोटनी मंदिर के चारो तरफ पांच एकड़ में कॉरोडोर बनाने की मंजोरी देती है गल्यारा बनने के बाद बिना धका मुखी 50,000 से अधिक श्रधालू दर्शन कर सकेंगे कॉरोडोर में तीन रास्ते होंगे पहला रास्ता को जुगलगार से शुरू होगा जिसमें आप पहले से ही भविश के अत्यधुनी कामाख्या कॉरोडोर का नजारा देख सकते हैं नए कॉरोडोर में एक लाग वर्गफुट खाले श्रेत होगा जिसमें भक्तों को मा कामाख्या के सुलब दर्शन हो सकेंगे मा विंदेवासनी कॉरोडोर राम बंदिर और बाकी बिहारी कॉरोडोर के साथ ही उतर प्रदेश के मिर्जापूर में 331 करोड की लागत से माविद निवासनी कॉरोर बनाया जा रहा है ये सीम योगी का ड्रीम प्रोजेक्ट है दो मंजिला का 50 फिर चोड़ा परिकर्मा पत तयार हो चुका है मावैशनो देवी धाम तक एक्सप्रिस्वी बनकर तयार होनी वाला है जिससे मावैशनो देवी के दर्वार तक पहुंशना तो आसान होगा ही साथ ही सिक्पंध की कई पवित्रस्थलों को भी कनेक्टिविटी देगा हम बात कर रहे हैं 670 किलोमेशनो लंबे दिल्ली अमरिटसर का ट्रा एक्सप्रिस्वी की जिसके बनने से दिल्ली अमरिटसर के बीच का सफर 8 घंटे से घर्ट कर 4 घंटे और दिल्ली से कट्रा जाने में 14-15 घंटे की जगा 6 घंटे का समय लगेगा इसकी मदद से भक्त माता वैशनो देवी के दर्शन बड़े आराम सिख कर सकेंगे इस प्रोजेक्ट की जरिये सरकार यमुनोत्री, गंगोत्री, बदरिनाथ और केदारनाथ जाने वाले भक्तों को सुलब रास्ता देना चाहती है जो मौसम की मार को बरदार्श कर सकें इसके लिए 12,000 करोड रुपे की लागत से 899 किलोमीटर सड़क बनाई जाएगी जिसमें 200 रंगे, 15 पुल, 5 बड़े ब्रिज, 18 यात्री सेवा किंदर और 13 बाइपास बनाया जा रहे है रेल्बी इंजिनेरिंग मारवल नियो पंबन ब्रिज भी 2024 में बनकर तैयार होगा तमिलनाडो में रामेश्वरम के पास बन रहा अनोखा ब्रिज ट्रेन के आने पर पट्री बिछा देगा और जब जहाज या स्टीमर को निकलना होगा तो खुद से उपर उठ जाएगा न्यू पंबन ब्रिज उन शद्धालूं के लिए बरदान साबित होगा जो रामेश्वरम धनुष कोडी की यात्रा करना चाहते है शारदा पीठ यात्रा 2024 में पीयोके में एस्टेश शारदा पीठ के दरशन करनी का सपना भी पूरा हो सकता है 32 साल पीयोके एसेंबली ने 5000 साल पुराने शारदा माता पीच में के लिए भारत से आने वरश धालूं के लिए परड़ोर बनाने का प्रस्ताव पारित किया था दो हजार तेज में जमुकश्मीर के करना सेक्टर में शार्दा मंदिर का उत्गहटन करने गिवाद शाहने कहाना की सरकार आने वाले दिनों में शार्दा पीठ यात्रा के लिए कबजे वाले कश्वीर में एक गलियारा खुलने का प्रयास करेंगी दो हजार चौदा के बाद किस तरह से धार्मिक स्थानों का पुनन उधार हुआ इस वात से कोई इनकार नहीं कर सकता काशिक और और महाकाल लोग बाबकीदार नाध धाम का काया कल देश्वासियों के सा ब्योरो रिपोर्ट एक भारत न्यूज